मित्रों नमस्कार।
ये गुप्त गोदावरी पर आ चुके हैं।
हम आज चित्रकूट में गुप्त गोदावरी के दर्शन आपको कराएंगे और गुप्त गोदावरी के बारे में हम आपको संक्षिप्त जानकारी देंगे, यहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य के बारे में आपसे चर्चा करेंगे।
यहाँ से हम गुप्त गोदावरी दर्शन कर
और देखिए, ये गुप्त गोदावरी भी चित्रकूट के चार धाम में से एक है। बड़ा ही प्राकृतिक मनोरम दृश्य है और यहाँ विशेष रूप से गुप्त गोदावरी का उद्गम स्थल पर हम ले चलेंगे आपको।
गुप्त गोदावरी के प्रवेश द्वार पर हैं और यहाँ हम देख पा रहे हैं टिकट काउंटर बना हुआ है।
यहाँ पर चट्टानों के बीच में से गुप्त गोदावरी किस तरह प्रकट हुई है वो भी हम दिखाने का प्रयास करेंगे।
यहाँ के बड़ों के लिए के लिए प्रकट
तो चलिए, हम जो गुप्त गोदावरी आ चुके हैं और हम आपको गुप्त गोदावरी के दर्शन कराते हैं, यहाँ की सैर कराते हैं।
गुप्त गुप्त गोदावरी चित्रकूट
ये गुप्त गोदावरी में प्रवेश के पहले हमें सीढ़ियाँ मिलती हैं और उसके पहले मैं एक बात बता दूं कि यहाँ पर ऑटो वाले सामान्यतः कहते हैं कि जूते यहीं छोड़ जाएं, जूते चप्पल वहाँ आपको छोड़ने की आवश्यकता नहीं है।
सामने है। देखिए यहाँ काले मुँह बहुत प्रवेश द्वार प्रवेश कर
ये प्रवेश द्वार की सीढ़ियों के नीचे ही स्टैंड है और वहाँ पर आप जूता चप्पल उतार सकते हैं।
ये हम प्रवेश द्वार से अंदर प्रवेश करते हुए हैं।
ये प्रवेश के लिए हमें टिकट लेना पड़ता है।
जय सिया राम।
और ये जो रेलिंग दिख रही हैं आपको, ये अमावस्या या विशेष त्यौहार पर्व के दिन जब ज़्यादा भीड़ होती है तब इनका उपयोग किया जाता है।
काले मुँह दिखाई दे रहा है। ये जब अमावस्या वगैरह यहाँ पर ये रेलिंग का उपयोग किया जाता है। और ये देखिए बंदर यहाँ बहुतायत में
आप देख सकते हैं कि यहाँ देखिए बंदर बहुत मात्रा में पाए जाते हैं, हो भी क्यों ना, ये पर्वत श्रृंखला उन्हीं के उन्हीं का क्षेत्र है।
गोदावरी बहुत मनोरम दृश्य की चल
और फिर राम जी का जहाँ निवास रहा हो तो वहाँ हनुमान जी निश्चित रूप से रहे होंगे और हनुमान जी की ये बानर सेना तो हर जगह मिलेगी। ये बड़ा ही प्राकृतिक छटा बिखेरती ये गुप्त गोदावरी देख रहे हैं हम। ये यहाँ झरने के रूप में अभी बरसात नहीं है, इसलिए ये छोटी धारा के रूप में यह प्रभावित हो रही है और बड़ा ही सौंदर्य प्रधान ये क्षेत्र है। ये पर्वतों की श्रृंखला से घिरा हुआ गुप्त गोदावरी, मैं इसकी कहानी भी आपको बताता चलता हूँ। ये पहले हम घुसें, जब प्रवेश करेंगे, ये पहली गुफा है जो कि बहुत ही सकड़ी है, करीब एक ही व्यक्ति उसमें से आ जा सकता है और एक ही प्रवेश द्वार से हम प्रवेश करेंगे और वहाँ से प्रवेश करने के बाद प्रवेश और निकास का द्वार एक ही है। ये हम सीढ़ियों से चढ़ के वहाँ प्रवेश करते हैं और ये एक विशाल गुफा के रूप में परिवर्तित हो जाती है। और यहाँ राम दरबार और अन्य छोटे छोटे मंदिर भी हैं और धनुषाकार एक गुफा है जहाँ एक कुंड के रूप में परिवर्तित हो जाती है। बताते हैं कि ये यहाँ पर सीता जी स्नान किया करती थी। यहाँ पर दो कथाएं प्रचलित हैं।
राम कथा
प्राचीन कथा के अनुसार Mandakini जो कि 920 किलोमीटर दूर नासिक में निकली हुई हैं, उन्हें पता था कि भगवान यहाँ त्रेता युग में आएंगे तो वो भगवान से मिलने के लिए आई थी।
चार कुल
ये कहानी ये भी है। और आप देखें कि बंदरों की यहाँ ये किलोल आप देखें आ, देखने मिलेंगे। बंदर यहाँ बहुतायत मात्रा में मिलते हैं। तो मैं ये बता रहा था कि आपको एक तो कहानी ये है कि गुप्त रूप से गोदावरी यहाँ प्रकट हुई थी। और ये देखिए आप बंदर के आप देखिए बंदरों का खेल देखिए आप कितना सुन सुंदर लग रहा है। तो ये हम धीरे धीरे पहले गेट की तरफ पहुंच रहे हैं, गुफा के पहली द्वार पहली गुफा की ओर पहुंच रहे हैं। ये आप देख पाएंगे कि बहुत ही सक्रिय है और यहाँ आने जाने का एक ही मार्ग है। ये यहाँ से प्रथम गुफा में प्रवेश करने के बाद देखिए आप आप देख पा रहे हैं कि ये बहुत ही सक्रिय है। यहाँ केवल एक ही व्यक्ति एक बार में आ जा सकता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि प्रवेश द्वार और निकास का द्वार दोनों ही द्वार एक ही हैं। तो यहाँ से निकलने के बाद हम नीचे उतरने के बाद एक बड़ी गुफा में प्रवेश कर जाते हैं और बड़ा सा हॉल टाइप का कह सकते हैं। यहाँ पर राम दरबार देख पा रहे हैं, राम दरबार है। यहाँ राम सीता जान राम सीता और लक्ष्मण जी की मूर्तियाँ स्थापित हैं। बताते हैं यहाँ राम दरबार लगा करता था। और दूसरी कहानी ये है कि भगवान ने सीता जी के स्नान के लिए यहाँ पर गुप्त गोदावरी को प्रकट किया था। यहाँ जो कुंड है सीता कुंड, वहाँ पर सीता मैया वहाँ पर स्नान किया करती थी। और ये पुरातत्व वेत्ताओं के लिए बड़ा ही शोध का विषय है कि इसकी जो पत्थर हैं गुफा के, इतने वर्षों बाद भी आप देख पाएंगे कि बड़े ही सुनियोजित ढंग से स्थिर हैं। और हम ये धीरे धीरे बात करते हुए धनुष कुंड की ओर चल रहे हैं। ये ये जो गुफा है धनुषाकार की गुफा है। यहाँ पर जो हम देख पा रहे हैं ये धनुषाकार की गुफा है। और हम यहाँ चलते हुए जो कुंड है जहाँ गुप्त गोदावरी का प्राकट्य स्थल स्थल कहा जाता है, ये इस कुंड पर आकर ये गुफा यहाँ समाप्त हो जाती है। इसी गुफा में आप देखेंगे कि एक आ, मंदिर भी है। ये मयंक नाम का राक्षस हुआ करता था। ये हम देखिए कुंड है, ये यहाँ पर ये गुफा समाप्त हो जाती है और ये उद्गम स्थल कहलाता है गुप्त गोदावरी का। और इसके बाद ये गुफा आगे बंद है और बड़ा ही मनोरम दृश्य देखने को मिलता है। ये यहाँ पर जो कुंड है उसमें पुजारी पूजा वूजा कराते हैं, बड़ा ही आनंद आता है। आप आएंगे तो आपको ही महसूस होगा। जो मयंक नाम का राक्षस था वह सीता मैया के कपड़े चुरा कर भाग रहा था और उसको लक्ष्मण जी ने अपने बाण से मार गिराया। और वह यहाँ एक मंदिर है जहाँ पर वह ऊपर लटका हुआ है। वहाँ उस मंदिर में काफ़ी मात्रा में छोटे छोटे चमगादड़ हैं। ये देखिए, ये हम वहाँ पहुँच चुके हैं। ये खटखटा चोर खटखटा चोर, जो मयंक राक्षस था उसको खटखटा चोर नाम दिया गया। और ये एक छोटा सा मंदिर है। यहाँ ऊपर वह देख पा रहे हैं आप कि ऊपर उसको लक्ष्मण जी ने मारकर ऊपर लटका दिया था और तब से बताया कि यहीं पर वो इस, लटका हुआ है। और इस गुफा प्राचीन गुफा है, यहाँ छोटे छोटे चमगादड़ होना स्वाभाविक है। और यहाँ से हम बाहर निकलेंगे, नीचे उतरने के बाद ये थोड़ा ऊंचाई पर है और यहाँ से नीचे उतरने के बाद देखिए आप प्राचीन कलाकार चट्टान में जो चट्टान की प्राकृतिक छटा देखने ही बनती है।
सीता माता की साड़ी चुराकर भागने वाले व्यक्ति को लक्ष्मण जी ने ऊपर टांग दिया। श्राप दे दिया था कि यहाँ ऊपर लटका हुआ है इस गुफा के अंदर
देखिए आप कितना सौंदर्य प्रधान ये दृश्य लग रहा है। और ये हम यहाँ से बाहर निकल रहे हैं उसी रास्ते से जिस रास्ते से प्रवेश किया था।
बाहर निकल रहे हैं रास्ता।
और यहाँ से निकलने के बाद हम दूसरी गुफा की ओर प्रस्थान करेंगे। उस गुफा, वो गुफा बहुत सकड़ी है, ये पानी वाली गुफा के नाम से जान, जानी जाती है और बहुत ही सकरी है। और यहाँ भी देखिए बंदर भी किलोल कर रहे हैं। और उस गुफा का पानी कहाँ जाता है पता नहीं पड़ता, पता पड़ता है, बताया जाता है कि ये पानी एक पीपल के वृक्ष के पास समाप्त हो जाता है।
ये पानी वाली दूसरी गुफा यहाँ से नीचे उतर रहे हैं सीढ़ी से। पानी का कितना मनोरम दृश्य
तो अब ये कहानियाँ मैंने आपको बताई कि ये दो कहानियाँ प्रचलित है।
भव्य हो रहा है।
एक तो यहाँ राम दरबार लगता था और गुप्त गोदावरी मैया वहाँ से यहाँ आई राम जी से मिलने। यहाँ देखिए दूसरी गुफा के प्रारंभ में पंचमुखी पंचमुखी शिव जी का मंदिर है, पंचमुखी शिव जी का यहाँ मंदिर है और वहीं से इसका प्रवेश दूसरी गुफा, जल वाली गुफा का प्रवेश प्रारंभ होता है। देखिए यहीं प्रारंभ से ही हमारे पैर यहाँ जल में मग्न हो जाते हैं। ये नीचे पहले तले फिर घुटने तक पानी है और इस गुफा में कई लोग अपना फ़ोटो भी खिंचाते रहते हैं और बड़ा मनोरम दृश्य है और बड़ी प्राकृतिक चीज़ है। ये गुफा काफ़ी अंदर तक जाती है और उसी में इस तरह, इसी तरह का पानी वहाँ देखने को मिलता है। और ये गुफा सकड़ी गुफा है। इसका पानी कहाँ से आता है, कहाँ निकल जाता है पता नहीं पड़ता। बताते हैं कि एक पीपल का वृक्ष है, वहाँ पर इस गुफा का पानी समाहित हो जाता है। और यहाँ से देख पा रहे हैं कि देखिए ये बहुत अंदर गहराई तक जाती है। हम ज़्यादा बाहर अंदर तक नहीं गए और हम बाहर निकल आए हैं। और निकलने के बाद हम ये देखिए ये कितना सुंदर सुंदर दृश्य में दिख रहा है। यहाँ यदि बरसात के समय होता तो ये निश्चित ही ये जो जलधारा है वह काफ़ी मात्रा में प्रभावित होने से एक झरने में परिवर्तित हो जाती और ये बड़ा ही सुंदर दृश्य रहता।
गुप्त गोदावरी का मनोरम दृश्य देखें आप। ये गोदावरी
और ये एक विशाल बरगद का वृक्ष है और यहीं पर हम अपनी बात का को विराम देंगे।
ये हम दूसरी
मेरा आपसे अनुरोध है कि आप एक बार जब चित्रकूट आएँ तो यहाँ अवश्य पधारें, बहुत ही आपको बहुत अच्छा लगेगा और आपको बड़ी सुखद अनुभूति होगी।
गुप्त गोदावरी बरगद ये देखें विशाल।
ये चित्रकूट के धाम में से एक धाम है गुप्त गोदावरी और बहुत ही पहाड़ों की श्रृंखला से घिरा हुआ बहुत ही सौंदर्यपरक ये स्थान है।
ये गुप्त गोदावरी का मनोरम दृश्य देख रहे हैं। बहुत ही सुंदर। ये यहाँ गोदावरी प्रवाहित होती है।
मेरा आपसे अनुरोध है, आप जब भी चित्रकूट आएँ तो यहाँ अवश्य पधारें, बहुत ही अच्छा लगेगा।
ये हम दूसरी तरफ़ से नीचे उतर रहे हैं बाहर निकलने के लिए।
जय सिया राम, जय जय सिया राम।